सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर 30 जो कि कक्षा आठवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और इसमें आज हम एक बहुत ही रोचक विधि से, यानी बिना कोई जोड़ घटा किए हुए अनुमान द्वारा घनमूल निकालना सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। इस worksheet में बिना पेन पेपर उपयोग किए हुए घनमूल कैसे निकाले इस पर चर्चा करेंगे। हालांकि हमने आपको समझाने के लिए पेन और पेपर का यूज किया है, लेकिन आप चाहें तो किसी भी संख्या का केवल अनुमान लगा के उसका घनमूल बहुत आराम से निकाल सकते हैं। तो देखिए, नोट करने वाली बात यह है कि पूर्ण घन संख्या के घनमूल निकालने के लिए इस विधि का उपयोग किया जाता है जो पूर्ण घन संख्या होती है, और पूर्ण घन संख्या बड़ी हो जिसका घनमूल निकालना अभाज्य गुणनखंड विधि से मुश्किल हो, तो हम इस विधि का उपयोग कर लेते हैं। तो जल्दी से इसके नियम देख लेते हैं, क्योंकि मैंने आपको आगे एक एक प्रश्न हल करके दिखाया है। सबसे पहले करना क्या है, दी गई संख्या को दो भागों में बांटना है ऐसे, जैसे मान लो एक उदाहरण के लिए ये संख्या एक लाख दस हजार पाँच सौ बयानवे, इसको दो भागों में बांटो और इकाई की तरफ से शुरू करना है, तो एक ग्रुप तो बन गया पाँच सौ बयानवे का और एक ग्रुप बन गया, और तीन तीन का ही हमें अंकों का समूह बनाना है, तीन तीन अंकों का, और एक बन गया 110। लिखा भी हुआ है कि दी गई संख्या के समूह बनाए जिसमें तीन तीन अंक हो, तो इस तरह से हम दो समूह में बांट देते हैं। समूह बनाते समय इकाई के अंक से शुरू करें, सुविधा के लिए प्रत्येक समूह पर बार लगा दें। यह पहला समूह होगा, बचे हुए संख्या का दूसरा ग्रुप। अगर बची हुई केवल दो संख्या भी होती है तो भी ग्रुप बन जाएगा। फिर दूसरा चरण है समूह के इकाई के स्थान के अंक घनमूल के स्थायी के स्थान के अंक को निर्धारित करेगा। जैसे उदाहरण, घन संख्या के स्थान का अंक है आठ, तो घनमूल के इकाई का स्थान का अंक भी जो क्या होगा वो दो होगा, ठीक है, क्योंकि आठ का जब हम आगे हम समझाएंगे कि कैसे ये होता है। और लेकिन बस इसको आपको एक बात याद रखनी है, ये जो यहाँ पर एक से दस तक के घन निकाल रखे हैं, इनको आप याद कर लीजिए तो आपकी सारी समस्या हल हो जाएगी। फिर क्या करना है, घन संख्या का घन निकालें जिसके बीच दूसरा समूह आता हो। फिर तीसरे चरण की छोटी संख्या को घनमूल के दहाई स्थान पर रखें, अब घनमूल निकालें। देखिए ये अब हम जब प्रश्न करेंगे ना उसमें हमें ज्यादा अच्छे से समझ में ये चीज आएगी। जैसे ये है प्रश्न, अनुमान विधि द्वारा एक लाख दस हजार पाँच सौ बयानवे का घनमूल निकालें। पहले क्या करना है, तीन तीन अंकों का समूह बन जाएगा, एक समूह बन गया ये और एक समूह बन गया ये वाला। तो पहला समूह पाँच सौ बयानवे, दूसरा समूह एक सौ दस। हमेशा इकाई की तरफ से ही शुरू करेंगे। पहले समूह के इकाई का अंक कितना है, दो, ये दो ये रहा, ठीक है। तो घनमूल के इकाई का अंक कितना होगा, जो घनमूल आंसर होगा उसके इकाई का अंक क्या होगा, आठ। आठ नहीं, अभी तो हमने आठ निकाल लिया। अब हमें क्या करना है, आठ का भी आगे हमें क्या करना है, देखिए आठ, आठ, और जो दूसरा समूह होगा उसकी संख्या कितनी है, 110। अब हमें 110 को देखना है ये किन किन संख्याओं के घन के बीच में आती है। देखिए चार का घन कितना होता है, चौंसठ, और पांच का घन होता है 125। तो यानी ये चौंसठ और 125 के बीच में आता है ना ये नंबर 110, करके देख लीजिए। तो अब हमें दूसरा अंक निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो इन दोनों में छोटी संख्या होगी, तो छोटी संख्या तो यही वाली है चार, तो इसलिए दहाई का अंक बन गया चार और इकाई का अंक बन गया आठ, तो उत्तर हमारा हो गया अड़तालीस। एक बार फिर से देखिए और जब मैं आगे आपको समझाऊंगा उससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे ये है, आपको इसका निकालना है सत्रह हजार पाँच सौ छिहत्तर का घनमूल निकालना है। पहले वही तीन तीन अंकों के बनाने, लेकिन इकाई की तरफ से शुरू करके एक दो तीन और फिर ये बच गए दो, तो दो समूह बन गए पाँच सौ छिहत्तर और सत्रह। पाँच सौ छिहत्तर में इकाई का अंक कितना है, छः। छः का अब हमें घन निकालना है, घन क्यूब निकालना है। तो छः का जो घन होता है वो ऊपर तालिका में से देखोगे 216 है। 216 का भी हमें ये इकाई का अंक लेना है। तो उत्तर में जो इकाई का अंक होगा वो तो ये वाला होगा, और जो दूसरा समूह है सत्रह। अब सत्रह देखो किन किन संख्याओं के बीच में आता है, किन संख्याओं के घन के बीच में आता है। तो दो के घन के बीच में आता है, दो का घन होता है कितना, ये गलत लिखा हुआ है, दो का घन होता है आठ और तीन का घन होता है सत्ताईस। तो दो का घन आठ और तीन का घन सत्ताईस, इसके बीच में ये संख्या आती है। तो इसका मतलब जो इन दोनों में छोटी संख्या है वो है दो, तो हमने ये ले लिया दो, तो दो और छह छब्बीस, उत्तर आया छब्बीस। कोई गुना घटा जमा करके कुछ नहीं देखा हमने। देखिए अब इसका उत्तर करना है, दी गई घन संख्या के घनमूल के सिर्फ इकाई का अंक बताना है, कुछ नहीं करना। इकाई का अंक क्या होगा, जो उत्तर है ना, उत्तर का इकाई का अंक क्या होगा, वही पहले तीन में अगर हम इसको कर लें तो इकाई का अंक कितना है छह, और छह का घन कितना होता है दो सौ सोलह, तो इसका भी इकाई का अंक आएगा छह। फिर इसके बाद है इसका निकालना है, तो इसमें इकाई का अंक कितना है नौ, नौ का घन होता है सात सौ उनतीस, तो इसका भी इकाई का अंक, उत्तर का इकाई का अंक नौ आएगा। फिर दूसरे में छह का भी हमने कर ही लिया, तो इसका भी छह होगा। अब इसको करें तो वही पहले तो दो ग्रुप बनाना है, तीन सौ पिचहत्तर और एक सौ छियासठ, इसका हमें देखना है पांच आया, पांच का घन कितना होता है एक सौ पच्चीस, और एक सौ पच्चीस का भी इकाई का अंक कौन सा है पांच, तो इसका भी इकाई का अंक, उत्तर का इकाई का अंक पांच होगा। इसमें फिर दोबारा छह वाला तो हमने कर लिया, छह ही होगा।
यहाँ छः लिखना है। फिर सात वाले में देखना है, सात का घन कितना होता है? तीन सौ तिरतालीस, और तीन सौ तिरतालीस में इकाई का अंक कौन सा है? तीन, तो इसका उत्तर आएगा तीन। फिर दोबारा छः का छः ही आएगा, पाँच का पाँच ही आएगा क्योंकि 125 होता है और 125 का भी इकाई का अंक पाँच होता है, और दो का आएगा आठ। अब हम अभ्यास के प्रश्न करते हैं।
तो चलिए अब है टाइम प्रैक्टिस का। Let's do some question for practice. प्रश्न है, अनुमान विधि द्वारा संख्याओं का घनमूल निकालिए। Find the cube root of the numbers through estimate. तो देखिए, estimation से अब हमें Cube root निकालना है। हमने सीख तो लिया, अब हम प्रैक्टिस के कुछ क्वेश्चंस कर रहे हैं। जैसे फर्स्ट नंबर इज 11,769 यानी कि ग्यारह हज़ार सात सौ उनहत्तर। अब इसका हमें Cube root निकालना है। तो देखिए, जैसे हमने आपको अभी समझाया था कि इसको हमें टू ग्रुप्स में डिवाइड करना है, यानी दो समूह में इसको बांटना है। तो पहला समूह हमेशा इकाई की तरफ से बनेगा, एक तो बन जाएगा ये समूह और एक समूह बन जाएगा ये। तो यानी दो ग्रुप या दो समूह हमारे पास आ गए, ग्यारह और सात सौ उनहत्तर। तो अब देखिए, इनका घनमूल निकालने का अनुमान, हमें कुछ नहीं करना, कोई भी कैलकुलेशन नहीं करनी है। क्या करना है, इसका जो इकाई का अंक यानी जो यूनिट प्लेस है वो है नाइन, और नाइन का अगर हम क्यूब निकालें तो आप देखिए अभी हमने टेबल पढ़ी है ना, नाइन का Cube root कितना होता है, यहाँ लिखेंगे नाइन का Cube root कितना है बताइए, वो है सेवन ट्वेंटी नाइन। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमारा आंसर होगा, देखिए आंसर मैं पहले ही आपको बताऊं, आंसर जो होगा, आंसर का जो यूनिट प्लेस होगा, इकाई का अंक होगा, वो तो हो जाएगा नौ, क्योंकि इसका भी यूनिट प्लेस जो इसका Cube root या घनमूल है उसका यूनिट प्लेस नाइन है। अब हमें इसके आगे का अंक लेना है, आगे की डिजिट फाइंड करनी है। तो देखिए ये जो ग्यारह है, ग्यारह जो है ऐसा नंबर है जो कि टू के Cube root से तो ज़्यादा है। टू का Cube root कितना होता है, आठ, दो गुना दो गुना दो यानी आठ। और थ्री का क्यूब यानी तीन का घनमूल कितना होता है, तीन गुना तीन गुना तीन, वो होता है सत्ताईस। तो यानी ये इसके बीच में आता है। तो अभी हमने यही समझा, जो इन दोनों में जो छोटा नंबर होगा यानी कि दो, हम वो ले लेंगे, तो यहाँ से ये आ जाएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। है ना बहुत आसान। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं।
दूसरा क्वेश्चन है, कितना है बताइए? ये है one lakh ninety five thousand one hundred twelve, यानी एक लाख पिचानवे हज़ार एक सौ बारह। अब वही हमें तीन तीन का ग्रुप बनाना है, यानी थ्री नंबर्स का एक ग्रुप बनाना है। तो एक ग्रुप हो गया ये और एक ग्रुप हो गया ये, तो यहाँ पे टू ग्रुप्स हो गए। ठीक है, अब हमें ये जो ये वाला ग्रुप है इसका तो हमें यूनिट प्लेस देखना है, इकाई का अंक देखना है। इकाई का अंक कितना है? दो, और दो का घनमूल कितना होता है बताइए? दो का घनमूल होता है आठ। ठीक है, अच्छा अब हमें करना क्या है, तो एक नंबर एक डिजिट तो आ गई हमारे पास एट। आंसर यहाँ पहले लिख लो। देखो मैं कहीं कोई कैलकुलेशन नहीं करना कर रहा, एक यूनिट प्लेस की डिजिट आ गई, इकाई के अंक की डिजिट आ गई आठ, और अब एक सौ पचानवे आपको दो ऐसे नंबर के Cube root लेने हैं, क्यूब लेने हैं जिनके बीच में ये संख्या आती हो। जैसे अब आप देखिए, जैसे पाँच का घनमूल कितना होता है, आ, टेबल में से देखिए 125, और छः का घनमूल कितना होता है, वो होता है 216। यानी ये जो एक सौ पचानवे है ये इसके घनमूल से तो बड़ा है और छः के घनमूल से, छः के घन से, सॉरी घनमूल से नहीं, छः के घन से छोटा है। तो हम कौन सा अंक लेंगे? हम लेंगे ये वाला। तो नंबर आ गया 58। तो यानी इसका आंसर अगर हम इसका Cube root निकालेंगे या घनमूल निकालेंगे तो यही आएगा, चाहे आप इसको करके भी देख लीजिए। फिर इसके बाद फिर देखिए, फिर है उनतीस हज़ार सात सौ इक्यानवे यानी twenty nine thousand seven hundred ninety one. अब इसका हमें Cube root निकालना है। फिर वही इसको टू ग्रुप्स में डिवाइड करेंगे, एक ग्रुप तो ये हो गया और एक ग्रुप ये हो गया, ट्वेंटी नाइन और सेवन हंड्रेड नाइन्टी वन। अब आपको करना क्या है, याद करिए, जो इसका यूनिट प्लेस है इसका हमें क्यूब निकालना है। तो इसका क्यूब क्या होगा, वन ही होता है ना, one multiply by one multiply by one. और इसको हमें ऐसा दो नंबर देखने हैं जिनके क्यूब के बीच में ये वाला नंबर आता हो। तो याद करिए कौन सा होगा, एक तो होगा थ्री का क्यूब which is twenty seven जो कि सत्ताईस होता है, और एक फोर का क्यूब जो कि सिक्सटी फोर होता है। तो उनके बीच में यही नंबर आता है ना, आता है बिल्कुल यही नंबर आता है। तो हम कौन सा नंबर ले लेंगे, जो छोटा नंबर होगा, यानी कि ये वाला नंबर। तो आंसर बन जाएगा हमारा तीन और एक इकतीस। तो इसका आंसर 29,791 का Cube root या उनतीस हज़ार सात सौ इक्यानवे का Cube root कितना होगा, इकतीस। ठीक है, अब आपको क्या करना है, देखिए फोर्थ क्वेश्चन ले लीजिए।
फोर्थ क्वेश्चन है पचास हज़ार छः सौ तिरपन, fifty thousand six hundred fifty three. फिर वही टू ग्रुप्स बनाइए, दो समूह बनाइए। एक समूह हो गया पचास और एक समूह हो गया छः सौ तिरपन। इसमें जो इसका इकाई का अंक है, यूनिट प्लेस है, उसका हमें क्यूब निकालना है। कितना हो जाएगा? Three multiply by three, nine multiply by three, twenty seven. और इसको देखना है ये कौन से दो नंबर के क्यूब्स के बीच में आती है। तो ये आती है, याद कीजिए, ये आती है फिर दोबारा से थ्री का क्यूब और फोर का क्यूब, क्योंकि थ्री का क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन और फोर का क्यूब कितना होता है सिक्सटी फोर, तो उसके बीच में ये नंबर आता है, तो इसलिए हम ये वाला नंबर ले लेंगे। Then the answer is thirty, और इसमें ट्वेंटी सेवन आया है ना इसका, तो इसका यूनिट प्लेस ये वाला लेंगे, तो आंसर is thirty seven. अब आपको समझ में आया कैसे करना है? चलिए अब हम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन, यहीं पे कर लें। फिफ्थ क्वेश्चन है तीन लाख नवासी हज़ार सत्रह, यानी three lakhs eighty eighty nine thousand seventeen. फिर टू ग्रुप्स बनाने हैं, तो थ्री थ्री डिजिट के टू ग्रुप्स बन गए। एक ग्रुप बना थ्री हंड्रेड एंड एटी नाइन और एक ग्रुप बना ज़ीरो सेवेंटी। अब इसका जो यूनिट प्लेस है वो है सेवन। सेवन का अगर मैं क्यूब या घनमूल निकालूं तो सात गुना सात गुना सात होता है, वो होता है, बताइए कितना होता है, तीन सौ तिरतालीस, टेबल में लिखा हुआ है। फिर इधर जो हमने नंबर देखा वो है थ्री हंड्रेड एटी नाइन। ये कौन से दो नंबर के क्यूब के बीच में आता है या घनमूल के बीच में, घनमूल के बीच में आता है, बताइए। ये आता है वही सात का घनमूल जो कि तीन सौ तिरतालीस है और आठ का घनमूल जो कि पाँच सौ बारह है। इन दोनों के बीच में आता है ना ये नंबर थ्री हंड्रेड एंड एटी नाइन, ठीक है। तो अब हम इन दोनों में नंबर कौन सा छोटा है, ये वाला। तो आंसर बना दहाई पर टेन प्लेस पर ये आएगा और यूनिट प्लेस पर ये नंबर आएगा। So the answer is seventy three. हम कहीं कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं। फिर सिक्स वाला, सिक्स में देखिए, सिक्स में लिखा हुआ है, बिल्कुल ऐसे ही करना है।
टू ग्रुप्स बनाए, एक 248 और एक बन गया 373। तो इसका यूनिट प्लेस लिया, उसका क्यूब निकाला, वो आया 512, 512। तो आंसर में एक तो नंबर हो गया ये, और एक देखिए ये कौन सा नंबर होगा, फिर दोबारा से देखेंगे, वही सेवन का क्यूब, उसके बीच में ये नंबर आता है, और एट का क्यूब, ठीक है। तो ये नंबर आ गया सेवन, तो आंसर इज सेवेंटी टू। और फिर इस तरह से ये देखिए ऐसे दो ग्रुप्स बनाए, तो एक ग्रुप तो आ गया ये वाला, ठीक है, और ये नंबर ले लिया, इसका क्यूब होगा, इसका घनमूल होगा 125, और ये जो 857 है, ये देखिए इसको आपने क्या करना है, दो नंबर वही फाइंड करने हैं आपको, और ये आ जाएगा नाइन का क्यूब और टेन का क्यूब, तो उनके बीच में आता है ये नंबर, तो नंबर आ गया, इधर से तो आ गया फाइव और इधर से आ गया नाइन, तो answer is ninety five. Now the last question, last question is ten thousand six hundred forty eight. दो ग्रुप्स बनाए, एट का क्यूब अभी अभी हमने किया है फाइव हंड्रेड ट्वेल्व, तो एक डिजिट तो आ गई ये, और टेन किस किस के बीच में आएगा, देखिए टेन आएगा टू के क्यूब के बीच में और थ्री के क्यूब के बीच में, तो आंसर इज ट्वेंटी टू। तो इस तरह से हमें क्वेश्चंस करने हैं। देखिए Hindi Medium वालों के लिए एक क्वेश्चन और दे रखा है, Hindi Medium वालों के लिए दे रखा है एक क्वेश्चन ये वाला दो हज़ार एक सौ सत्तासी, जो कि नौवां क्वेश्चन है। तो इसमें भी क्या करना है आपको, एक तो ग्रुप हो गया ये और एक ग्रुप हो गया ये, तो इधर से तो आया टू और इधर से आया एक सौ सत्तासी। आपको सात लेना है और सात का घनमूल कितना होता है तीन सौ तिरतालीस, तो इसका तो एक अंक आ गया ये, और दो किस किस के बीच में आएगा, एक तो एक के घनमूल के बीच में आएगा और दो के घनमूल के बीच में आएगा। एक का घनमूल एक ही होता है और दो का घनमूल आठ होता है, बिल्कुल सही कहा मैंने। तो आपने एक नंबर ले लिया ये और एक ये ले लिया, तो आंसर कौन सा हुआ तेरह। ठीक है, ऐसे आपको सारे सवाल करने हैं।
तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर भी कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर पूरी मेहनत और लगन के साथ ऑनलाइन ही सही पढ़ते रहिए। और अगर आपको कोरोना वायरस को हराना है ना, तो मास्क जरूर लगा के रखिए, क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। धन्यवाद।